अब सोब का स्वागत है मेरे इस चनल पे तो आज की विडियो होने वाली है शुपरी की प्लांट के उपर तो शुपरी या फिर एरिकानाट की पेर को कैसे अच्छी तरीके से बरा किया जाए इसमें क्या क्या फर्टिलाइजर यूज किया जाए ताकि पेर जल्दी से बरा हो शुपरी या फिर एरिकानाट अगर इसमें फर्टिलाइजर यूज ठीक से नहीं करेंगे तो फिर पेर को दिक्कत होगी बढ़ने में तो चलिए जानते हैं शूपरी या फिरेरिकानट प्लान को कैसे सही तरीके से फर्टिलाइज करें अगर फर्टिलाइज सही से होगा तो पेर जल्दी से बरा होगा और पेर जल्दी से बरा होगा तो हम लोग को फ्रूट या कि जो फल है वो जल्दी मिलेगा तो चलिए चांद है कैसे फर्टिलेजर करें ये मेरे जो पेर है ये बेसिकली दो साल हो गए इसको इस साइज में होते हुए तो ये दो साल को चलते हुए मैं आज कुछ फर्टिलेजर मेरे इस सुपरी के पेर में इस पौधे में चोटे वाले पौधे में जो की दो साल का है इसमें फर्टिलेजर यूस करूंगा तो कौन सी कौन सी फर्टिलेजर मिक्स करके मैं यूस करता हूं बो सब बताऊंगा ऐसे मैंने तब चरे को चारो तरब से खोद लिए पहले और इसी में हम लोग अभी इस पर्टिलेजर यानि की शार को हम यूस करेंगे उसके बाद इस मिट्टी से इसको ढख देंगे ताकि बहुत अच्छे तरह के से फर्टिलेजर काम करें और हो सके तो कुछ उखी बत्ती या पिर और अर्गनिक खाजो है या फिर गोबर हम भी इस पर्टिलेजर के साथ मिक सो अगर मैं इस रेशो को मेरे पेर के हिसाब से कर रहा हूं तो अगर अब एक सो चारा पर ये फर्टिलेजर यूज करना चाहते हो तो तक्रीबन आपको 10 कीलो यूरिया, 10 कीलो पॉटाश और 10 कीलो एमोपी चाहिए एक सो चारे के लिए कर दोटो अब लोग किस तरह से आपिसाइए कर देगे गाए चारो तरफ से देगेए कि इस तरह के से सही फरीमान में हम लोग दे दिया ज्यादा कमने से कोई प्रब्लिम नहीं है यह हम नहीं दे दिया और इसके बाद हम लोग ऐसे मिट्टी से हमारी जो खाद है उसको ऐसे ढख देंगे ताकि हमारी खाद या फिर फर्टिलाइजर अंदर रहे और मिट्टी के सब अच्छे तरीके से मीच हो जाएंगे करेंगे जैसे कि मैंने जिस तरह से फर्टिलेजर को इस किया उसी तरीके से मेरे फादर काफी सालों से हमरी यह जो बगान है इस बागन में सिम तरीके से फर्टिलेजर यूज करते आ रहा है और इसका रेजल्ट बहुत ही अच्छा है और इसलिए मैंने आप लोगों को यह पक्रिया बताया तो अगर आपको यह वीडियो थोरी से भी अच्छा लागा या फिर आपको थोरी से भी काम पर आया तो मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर बीजिए फिर मिलते एक नई वीडियो के साथ झाल